गास गंज जुनपत की पट्याली तहसील और गंज डुरुबारा ब्लॉक के गाउं बरोना और बतौली में गंगा अपना रौंद्रू रूप दिखा रही है बरोना में पिछले 24 खंटे के भी तर साथ मीटर से अधिक का कटान हुआ है कटान के दौरान बरोना गाउं के बाहरी छेतर में ग्रामीडों के खलियान पूरी तरह से खाली कर दिये गए हैं और अब ये खलियान गंगा की जद में हैं तेजी से कटान बढ़ता देख ग्रामीड अपनी अपनी जोपडियों में से सामान निकाल कर गाउं के उंचे इस्थानों की तरब बढ़ रहे हैं और तलब है जलादिकारी हरसिता माथुर ने बीते सनिबार बरोना और बतौली का निरच्छड किया था गंगा का कटान देख सिचाई विभाग ने भी इस कटान को रोकने का प्रयास किया लेकिन सिचाई विभाग के अधिकारियों दौरा पाइप से लगा कर कटान रोकने की कोशिश की गई लेकिन ये उपाए गंगा की तेज बहाब में बह गया बरोना के प्रधान प्रतिनिदी मुकेज की माने तो सिचाई विभाग ने समय रहते अपनी गंबीरता नहीं दिखाई जिसके चलते गंगा के जल इस्तर में हुई ब्रद्धी और धार की तेज रफ़तार ने उनके गाउं को अपनी चपेट में लिया है प्रधान प्रतिनिधी ने ये आरोप लगाया कि जलादिकारी दुवारा अगले साल इस गाउं के कट्ट बंद निर्माड का आशवाशन दिया गया है लेकिन समस्या अभी है अगले साल क्या होगा किसको क्या पता है ग्राम प्रधान प्रतेनी धीवा ग्रामीडों ने जलादिकारी कार्याले पहुंचकर शासन बाजलादिकारी से मांग की है कि ग्रामीडों की शमस्याओं को सुना जाए और उन्हें मदद दी जाए गंगाजी का पानी इतनी तेजी से बह रहा है कि गाव कटा जा रहा है कि घर कट चुके हैं लेकिन कोई भी अभी विवस्ता ऐसी नहीं है जो कि कटा रुख सके तो कलेक्टेट पर क्या जलादकारी महुद्या से नहीं मनने आए महादा जी को अब गत कराने आये हैं कि कोई बचाय के लिए कोई बिवस्ता की जाए जैसे हम लोगों के घर बच सके हैं